मैं अपनी पेन की रिफिल खरीदने गया था और इसकी कीमत थी सात रुपये। मेरी जेब में दस रुपए के दो नोट और एक रुपए के दो सिक्के थे जो कुछ इस तरह दिखते थे। तो मैंने दुकानदार को दस रुपए का एक नोट दिया, लेकिन उसने मुझे छुट्टे सात रुपए देने के लिए कहा। मेरे पास एक रुपए के केवल दो सिक्के हैं, इसलिए मैं उसे छुट्टे सात रुपए कैसे दूं? सोचिए तो मैंने क्या किया होगा। हाँ, दुकानदार से मैंने दस रुपए के एक नोट के बदले में पाँच रुपए का एक सिक्का और एक रुपए के पांच सिक्के, ताकि अब मेरे पास एक रुपए के दो अधिक पाँच बराबर सात सिक्के हैं। अब मेरे पास बाईस रुपए इस रूप में है। दस रुपए का एक नोट, पाँच रुपए का एक सिक्का और दो अधिक पाँच बराबर सात, एक रुपए के सात सिक्के। अब इन बारह सिक्कों में से मैंने एक रुपए के सात सिक्के दिए और मेरे पास बाईस घटा सात बराबर पंद्रह रुपए बच गए। चूंकि मेरे पास एक रुपए के दो सिक्के थे और मुझे सात रुपए देने थे, ये तो संभव नहीं। इसका मतलब है कि मैं दो में से सात नहीं घटा सका। फिर मैंने दस रुपए के नोट को एक रुपए के दस सिक्कों के रूप में परिवर्तन में बदल दिया, ताकि अब मेरे पास एक रुपए के दस अधिक दो बराबर बारह सिक्के हो गए, जिससे अब मैं सात रुपयों को सात सिक्कों के रूप में दे पाऊंगा। इस दस रुपए के एक नोट को या एक दहाई को हमने एक रुपए के दस सिक्कों में बदल दिया। इसी प्रक्रिया को उधार लेना कहा जाता है, जिसमें इकाई स्थान अंक ने दहाई स्थान अंक से एक दहाई या दस रुपए उधार लिया है, जैसा कि नीचे दिखाया गया है। आइए हम 615 में से 327 को घटाते हैं। सैकड़ा, दहाई, इकाई। हम्म हम पांच में से सात को घटा नहीं सकते। दहाई के स्थान से एक उधार लें, यानी उधार दस। अब हमारे पास पंद्रह घटा सात है। हमें दहाई के स्थान से एक घटाना होगा क्योंकि हमने इसमें से एक उधार लिया है। हमने सौ के स्थान से एक उधार लिया, इसलिए छह घटा एक बराबर पाँच और पाँच घटा तीन बराबर दो, तो छह सौ पंद्रह घटा तीन सौ सत्ताईस बराबर दो सौ अट्ठासी।
हम देख सकते हैं कि घटाव में यही प्रक्रिया दोहराई जाती है। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार आदि स्थान। हमें दो अंकों को एक अंक में से घटाना है। यदि अंक एक अंक दो से बड़ा है तो सीधे घटाएँ और आपको शेष भाग प्राप्त हो जाएगा। यदि अंक एक अंक दो से कम है, ऐसी स्थिति में अंक एक के बाईं ओर की स्थान से एक उधार लें। अंक एक दहाई से फिर उसके बाद सैकड़े के स्थान से। अब दस अधिक अंक एक अंक दो से बड़ा है, अब हम इसे घटा सकते हैं। हम शेष फल प्राप्त करते हैं। प्रक्रिया को दोहराते हुए हम इकाई के स्थान से आगे बाईं ओर बढ़ते हैं। ऊपर के उदाहरण में हम सैकड़े के स्थान पर पाँच अंक एक में से तीन घटाते हैं, जबकि इकाई के स्थान पर अंक एक पाँच है, अंक दो सात है। अतः दहाई के स्थान से एक उधार लिया और पंद्रह में से सात घटाकर आठ प्राप्त किया। एक और उदाहरण लेते हैं। अब हम इस घटाव को दस हजार के स्थान से इकाई के स्थान तक निम्न पद्धति से एक बार फिर समझते हैं। चूंकि हम इकाई के स्थान पर जो एक है उसे आठ में से घटा नहीं सकते हैं, इसलिए हमें दहाई के स्थान पर पाँच अंक से एक दहाई उधार लेने की आवश्यकता है। लेकिन जैसा कि हम देख सकते हैं कि इसीलिए हमें दहाई के स्थान पर जो पाँच है उसे सात अंक में से घटाना होगा। अर्थात पाँच दहाई उधार देने में सक्षम नहीं है, बल्कि दहाई स्थान पर जो पाँच है उसे अब सैकड़ा से एक सैकड़ा उधार लेने की आवश्यकता है। शून्य सैकड़े से एक सैकड़ा उधार लेना संभव नहीं है। अब शून्य सैकड़े को ही छह हजार से एक हजार उधार लेना होगा। लेकिन हम देख सकते हैं कि यहाँ हमें छः में से सात को घटाना होगा, जिसके लिए छः खुद पर्याप्त नहीं है, तो छः हजार अभी उधार नहीं दे सकता है। अतः सैकड़ा स्थान पर उधार देना छः हजार के लिए संभव नहीं है। छः हजार को स्वयं सात दस हजार से एक दस हजार उधार लेना होगा। ये प्रक्रिया कुछ इस प्रकार होगी। छः अंकों की संख्या को अन्य छः अंकों की संख्या मतलब सात लाख छियानवे हजार तीन सौ तिरानवे से घटाने के लिए हमने उसी प्रक्रिया का प्रयोग किया। क्यों ना अब आप देखें क्या आपका भी यही उत्तर है। आइए अब कुछ दिलचस्प करने की कोशिश करते हैं। यदि हम उन जोड़ों को जानते हों तो दहाई बनाते हैं, जैसे एक अधिक नौ, दो अधिक आठ, तीन अधिक सात, चार अधिक छः, पाँच अधिक पाँच, तो घटाना आसान हो जाता है। जैसे हम जल्दी से ग्यारह घटा तीन बराबर आठ कर सकते हैं, क्योंकि हम जानते हैं दस घटा तीन सात है। इस प्रकार घटाव के लिए नए और जलद तरीके आजमा। हमने क्या सीखा?
जब हम किसी बड़ी संख्या में से किसी संख्या को घटाते हैं तो हमें जो शेष फल मिलता है वह मूल संख्या की तुलना में से हमेशा कम होता है। और यदि हम छोटी संख्या को शेष फल में जोड़ दें तो हमें मूल संख्या फिर से प्राप्त हो सकती है। आज हमने दो अंकों की संख्या से एक अंक की संख्या के घटाव की प्रक्रिया सीखी और फिर उसी प्रक्रिया का उपयोग करते हुए छह अंकों तक की संख्या कैसे प्राप्त करते हैं ये जाना। हमने उधार की संकल्पना के बारे में भी जाना। हमने देखा है कि दो संख्याओं के घटाव के लिए हम उन्हें विस्तारित रूप में लिखते हैं और फिर जहां कहीं भी आवश्यकता हो उधार का उपयोग करते हुए उसे आसानी से घटा सकते हैं। हमने अपने उत्तर को स्वयं जांचा कैसे जाता है यह भी सीखा। साथ ही उन जोड़ों को भी देखा जिनका जोड़ दस आता है, जिससे घटाने का कार्य अधिक आसान और सटीक हो जाता है। घटाव एक दोहराई जाने वाली प्रक्रिया है जिसमें दो एकल अंकों की संख्या घटाई जाती है या जब हमें एक उधार लेने की आवश्यकता होती है, इस प्रकार दो अंकों की संख्या में से एक अंक की संख्या घटा दी जाती है, प्रक्रिया दोहराई जाती है। स्वाध्याय। आइए एक अन्य सात अंकों की संख्या से सात अंकों की संख्या के घटाव में लुप्त अंक ज्ञात करें।